हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में the chemist club. मैं आशा करती हूँ कि आप सब जहाँ भी होंगे कुशल मंगल होंगे। आइए आज का जो हमारा विशेष टॉपिक है वो है Saturday is for scientist. तो देखिए, हम लोग chemistry पढ़ते हैं तो बट उसके साथ साथ मैं ये सोचती हूँ कि हमें थोड़ा अपने scientist के बारे में, उनके बैकग्राउंड के बारे में भी पता होना चाहिए। जैसे हम बहुत नेम रिएक्शंस पढ़ते हैं, one of the most famous name reaction is Grignard reaction. हम लोग और भी कई सारी सीसी कपलिंग की रिएक्शंस पढ़ते हैं, कुमुदा, हियामा, सुजुकी, और भी नेम रिएक्शन जैसे वुल्फ किश्नर रीअरेंजमेंट हो गया, और भी बहुत सारी होती हैं। बट हम लोग कभी ये नहीं सोचते कि हम उनके बैकग्राउंड के बारे में जानें कि इन सबको ये आइडियाज़ आए तो आए कैसे, क्योंकि ऑर्गेनिक में इतनी नेम रिएक्शंस है और हर एक अलग अलग तरीके की है, तो लोगों को कुछ ना कुछ तो उसके बारे में आइडिया आता होगा, वो कैसे सोचते होंगे उसके बारे में, ये आती कहाँ से है थॉट प्रोसेस। तो मैंने सोचा कि हम थोड़ा हट के आज इन्हीं टॉपिक्स पे बात करते हैं। तो मेरी जो थीम है इस चीज़ की वो क्या है, let's discover a scientist in our self. Seriously we have to discover a scientist because हम लोग केमिस्ट हैं और हमें पता है कि हमारे अंदर एक कोई scientist है जो अभी तक अनरिवील्ड है, जो अभी तक बाहर नहीं निकला है। तो इसीलिए मेरा जो मेन फोकस रहेगा कि मैं आप सबको आपके अंदर के एक हिडन टैलेंट से और हिडन scientist से रूबरू करवा पाऊँ, ताकि आप लोग भी जब अगली बार लैब में जाएं तो आप भी एक scientist की तरह सोचें। तो आइए आगे बढ़ते हैं आज के हमारे इस एपिसोड के साथ। आज हम एक बहुत ही ग्रेट scientist की बात करने वाले हैं, VICTORGRIGNARD, जो एक नोबेल लॉरिएट भी हैं और एक पर्सन है जिन्होंने डिस्कवरी करी थी सीसी कपलिंग रिएक्शन की, क्योंकि सीसी कपलिंग बहुत ही मुश्किल एक कपलिंग मानी जाती है और ये बहुत ही मतलब लोगों के लिए, scientist के लिए बेसिकली ये एक बहुत बड़ा टास्क होता है, क्योंकि इसमें उन लोगों को बहुत एफर्ट्स लगते हैं और कई बार अगर ऐसी हमें कपलिंग भी करनी होती है तो इसमें हमारा बहुत ज़्यादा स्टेप्स लगते हैं chemistry के। जैसे मतलब आप अल्डोल कंडेंसेशन भी मान सकते हो कि अल्डोल कंडेंसेशन जो थी उसमें मतलब जब आप उन बेसिकली वो भी एक सीसी कपलिंग ही है अगर आप ध्यान से देखेंगे उसको पढ़ेंगे तो, लेकिन उसमें ना कई बार हमारे साथ क्या होता है कि बहुत ज़्यादा बाय प्रोडक्ट्स मिलते हैं और कई बार ऐसा होता है जो हमें रिएक्शन, जो हमें प्रोडक्ट चाहिए होता है वो हमें नहीं मिल पाता है। तो इस वजह से हमारे लिए जो सीसी कपलिंग होती है वो एक बहुत बड़ा टास्क होती है। तो जो grignard थे, VICTORGRIGNARD थे, इन्होंने इसी चीज़ को बहुत संभव बनाया था और बहुत पॉसिबल बनाया था। तो आइए हम इनके बैकग्राउंड के बारे में जानते हैं।
सो बात करते हैं सर VICTOR GRIGNARD के बैकग्राउंड की। तो इनका जन्म 6 मई 1871 चोबोक फ्रांस में हुआ था और he was a son of a sail maker and बताया जाता है कि इनका नेचर बहुत ही हम्बल और फ्रेंडली था। तो मैंने एक चीज़ देखी है, जो भी बड़े the great personalities होती हैं, जैसे अब्दुल कलाम जी हो गए, अंबानी के बारे में भी बोला जाता है एंड टाटा और भी बहुत सारे लोग हैं जिनके बारे में बताया जाता है, ये लोग बहुत ही बचपन में ऐसे not so well to do family के होते हैं, बट कुछ टाइम बाद इनके स्ट्रगल से, इनकी मेहनत से ये लोग बहुत अच्छा अपनी ज़िंदगी में अचीव करते हैं। तो देखिए मैंने एक चीज़ देखी है, तो मिरेकल्स भी इन्हीं लोगों के ही साथ होते हैं जो मेहनती होते हैं, क्योंकि जो अचीवमेंट्स होती हैं, जो सक्सेस होती है, ये बिना मेहनत के नहीं मिलती किसी को। तो देखिए आप लोग भी कभी भी, मैं आपसे यही उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी कभी भी मेहनत करना मत छोड़िएगा, क्योंकि मेहनत का फल आपको मिलेगा ज़रूर। आपकी मेहनत कभी ख़राब नहीं होती, आज नहीं तो कल आपको ज़रूर मिलेगा। और बस आपको दिल से मेहनत करनी है और आपके साथ देखते जाइएगा, सब अच्छा होगा। तो देखिए आज जो अगला हमारा जो स्लाइड आने वाली है वो है एजुकेशन के बारे में कि उनकी एजुकेशन कैसी थी। तो बात करते हैं उनकी एजुकेशन की। इन्होंने बेसिकली मैथमेटिक्स से अपनी मास्टर्स डिग्री कंप्लीट करी थी एंड उसी साल दिसंबर में इन्होंने अपना chemistry में इंटरेस्ट देखा एंड जब इन्होंने लगा कि ये chemistry में काफ़ी इंटरेस्टेड हैं तो इन्होंने अपना एक मतलब पीएचडी जो है वो chemistry में करने की सोची और इन्होंने बहुत ही बहुत ही काबिलियत प्रोफेसर्स के साथ इन्होंने वर्क करा।
बात करते हैं the great Victor Grignard की डिस्कवरीज के बारे में। तो ये ग्रेट ऐसे ही नहीं है, इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे काम भी करे हैं। Like he tested his hypothesis by adding the alkyl halide. तो देखिए इन्होंने grignard रिएजेंट कैसे बनाया। तो इन्होंने क्या किया, जो एल्काइल हैलाइड है पहले उसको मैग्नीशियम फिलिंग्स के साथ रिएक्ट करवाया इन अनहाइड्रस ड्राई ईथर के साथ, फिर उसके बाद उसमें एल्डिहाइड और कीटोन डाला। This resulted in a drastic increase in the yield of the reaction. So देख सकते हैं आप, इससे इनको जो यील्ड मिली रिएक्शन की वो बहुत ज़्यादा मिली। क्यों? क्योंकि अब रिएक्शन किस पाथवे से हो रही है, grignard रिएजेंट के पाथवे से हो रही है और उसमें एक इंटरमीडिएट बन रहा है grignard रिएजेंट का, जिसमें आर पे नेगेटिव चार्ज है, अम्प्लोंग chemistry मिल रही है। तो देखिए अभी तक जहाँ पर हमें सिर्फ कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज देखने को मिल रहा था, तो grignard जी ने क्या कर दिया था कि कार्बन पे एक नेगेटिव चार्ज डेवलप कर दिया था। तो ये एक वाकई बहुत बड़ी चीज़ थी। तो कुछ सालों बाद क्या हुआ, जो grignard थे, he was able to isolate the intermediate. He had heated a mixture of magnesium turnings, isobutyl iodide and added dry ethyl ether. Basically उन्होंने इसको कैसे जो भी इनका जो भी सामान था, इनका जो भी इंटरमीडिएट था, उन्होंने किस तरीके से उसको एक्सट्रैक्ट किया, उसको आइसोलेट किया, उस वो तरीका यहाँ पे बताया हुआ है कि मैग्नीशियम ट्यूनिंग्स, फिर उसको रिएक्ट कराया आइसोब्यूटाइल आयोडाइड के साथ, ड्राई ईथर डाला, फिर उन्होंने रिएक्शन को ऑब्जर्व किया। ये जो प्रोडक्ट है उसको हम grignard रिएजेंट बोलते हैं and it was named after him. ये जो ऑर्गेनो मैग्नीशियम कंपाउंड है RMgX, ये रेडिली रिएक्ट करता है कीटोन्स के साथ, एल्डिहाइड्स के साथ, एल्कीन के साथ to produce respective alcohols in impressive yields. तो ये बेसिकली हमें एक प्रोडक्ट देता है अल्कोहल का, बहुत अच्छी यील्ड में देता है। So Grignard had discovered the synthetic reaction which now bears his name, the Grignard reaction. And ये कब डिस्कवर हुई थी? 1900 में। सो इनकी बहुत ही ज़्यादा अचीवमेंट्स और इनको बहुत प्राइजेस भी मिले थे। जैसे बहुत जो इम्पोर्टेंट चीज़ों का मैं बताना चाहती हूँ कि 1901, जैसे अभी देखा हमने 1900 में इनका जो grignard रिएजेंट था वो बन के तैयार हुआ। फिर 1901 में इनको क्या हुआ था, इनकी डॉक्टरल थीसिस सबमिट हो गई थी। ये कुछ फ्रेंच टेक्स्ट है, ये मेरे को नहीं अच्छे से पढ़ना आता, बट इनका इस थीसिस के नाम से इनकी थीसिस सबमिट हुई थी। एंड वो प्रोफेसर बन गए थे यूनिवर्सिटी ऑफ नैन्सी में इन 1910। और उसी साल वो और Paul Sabatier were awarded Nobel Prize in chemistry in 1912। So देखिए, he is a Nobel laureate too. So that is really a great news, है ना। तो दोस्तों हमें भी अपनी एम को हाई रखना चाहिए। हमें नहीं पता हम जो रिएक्शन करने जा रहे हैं लैब में क्या पता क्या रिजल्ट दे दे, क्योंकि chemistry is all about chem is try. So chemistry is all about trial. Okay, you go in lab, हम ट्राई करते हैं, हम अलग अलग कंपाउंड्स को डालते हैं, कई बार रिएक्शन वर्क करती है, कई बार रिएक्शन वर्क नहीं करती, फिर हम कंडीशंस को ऑप्टिमाइज़ करते हैं, अलग अलग कंडीशंस पे देखते हैं। तो देखिए चमत्कार कभी भी हो सकता है। आपको कभी भी कोई भी प्रोडक्ट फेंकना नहीं चाहिए। जब भी आप कोई केमिकल रिएक्शन लैब में करते हैं तो उसकी पहले पूरी टेस्टिंग करवाइए, तब उसको थ्रो करिएगा। जब आपको कई बार ऐसा होता है कि हम लोग चीज़ें फेंक देते हैं बहुत आसानी से, लेकिन ऐसा हमें नहीं करना चाहिए, हमें ज़रूर उन्हें स्टोर करके रखना चाहिए।
बात करते हैं टेक अवे की। तो हमने आज इतना, मतलब आपने मुझे इतना स्पेशल टाइम दिया अपना, एक scientist के बारे में जो भी मैंने बताया आपने वो सुना, मतलब सुना क्या, आपको ये सब बातें पहले ही पता होंगी। VICTOR GRIGNARD की रिएक्शन हम बहुत पहले से ही समझते आ रहे हैं, करते आ रहे हैं, बस हमने थोड़ा उनका बैकग्राउंड जानने की कोशिश करी। सो एक टेक अवे तो होना ही चाहिए ताकि हम लोग अपनी लाइफ में इन चीज़ों को अपने अंदर ला सकें, एनग्रॉस कर सकें और हम अपनी ज़िंदगी में बहुत आगे तरक्की कर सकें। क्योंकि हो सकता है कई बार मैं जैसे VICTOR GRIGNARD के बारे में बता रही हूँ, हो सकता है मैं कभी आप लोगों के बारे में भी बताऊँ, ऐसे ही इतने बैकग्राउंड के साथ, हर एक चीज़ के साथ। सो कभी हमें अपने अंदर एक होप को नहीं छोड़नी चाहिए, है ना।
सो यही बात मैं आपको बताना चाहूँगी कि आपको कभी भी हार्ड वर्क करना नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि जो रिएक्शंस हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं, जैसे बेसिकली grignard जी के साथ क्या हुआ, जो सेजफ रिएक्शन थी वो ऑलरेडी रिपोर्टेड थी जिंक के साथ, और मैग्नीशियम जब उन्होंने डाला तो उनको बहुत अच्छा मतलब उनको रिजल्ट्स मिले। तो फिर उन्होंने क्या किया कि हाइपोथेसिस देखी, एक प्रपोजल दिया कि ये हो रहा होगा रिएक्शन मिक्सचर में, क्योंकि रिएक्शन करके रिजल्ट देना ही सब कुछ नहीं होता। जब आप लैब में काम करते हैं तो आपको पूरा एक हाइपोथेसिस तैयार करनी पड़ती है कि वो रिएक्शन कैसे हुई, उसका पूरा प्रपोजल देना पड़ता है कि उसके पीछे का मैकेनिज़्म क्या होगा, उसके पीछे मतलब क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपको लगता है जो इंटरमीडिएट फॉर्म हो रहा है, आपको पूरा पाथवे बताना पड़ता है कि किस तरीके से रिएक्शन हो रही है। तो इसीलिए मेरा मतलब जो टेक अवे है वो आपके लिए यही बताना चाहूँगी कि we shall never stop working hard, और and the reactions which have been reported already they can be explored more and more pathways can be made to do that reaction, because as I say chem is try, है ना। सो chemistry is try, है ना। तो हम लोग जितने भी रिएक्शंस रिपोर्टेड हैं, हो सकता है अगर हम उन रिएक्शंस को दोबारा पढ़ें, उनके लूप होल्स को जानें, उनके बारे में और डेप्थ नॉलेज लें, तो अगर हम अगली बार उस रिएक्शन को लैब में करेंगे तो हम सोचेंगे कि अरे इसमें हम ये भी डाल के देख सकते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो मैंने भी ऑर्गेनिक chemistry से मेरा मेजर है, मैंने भी ऑर्गेनिक chemistry में अपनी थीसिस लिखी है, तो मैं भी यही करती थी लैब में, मैं हमेशा थोड़ा एक्सप्लोर करती थी chemistry को, चीज़ों को डाल के। और फिर जब आप पेपर पब्लिश करते हैं तो आपको अलग-अलग सॉल्वेंट यूज़ करने पड़ते हैं, अलग-अलग चीज़ें इस्तेमाल करनी पड़ती हैं, रिएक्शन कंडीशन इस्तेमाल करनी पड़ती हैं एक ही रिएक्शन को करने के लिए। तो chemistry एक सच में बहुत ही उनिंदा और बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। इसको हर बच्चे को एक अच्छे इंटरेस्ट के साथ पढ़ना चाहिए। ये नहीं सोचना चाहिए कि ये बस रट्टाफिकेशन है, बस पास हो जाना है। नहीं, अगर आप chemistry पढ़ रहे हैं तो एटलीस्ट जब तक पढ़ रहे हैं आप पूरा 100% के साथ पढ़िए और देखिए आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मिराकल होगा एक दिन, मेरा विश्वास है। सो thank you दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको आज का मेरा ये चैनल पसंद आया होगा, जो एपिसोड था Saturday scientist. तो Saturday scientist बेसिकली मेरा मतलब ऐसा कोई दिन नहीं है, क्योंकि किसी scientist का कोई दिन नहीं होता Saturday या संडे। scientist लगातार काम करते हैं, दिन रात काम करते हैं, कोई टाइम नहीं होता है उनका, वो लोग पूरी मेहनत डेडिकेशन के साथ काम करते हैं। बस मेरे को एक थोड़ा राइम बनाना था कि Saturday scientist, मंडे मोटिवेशन जो मेरे चैनल्स हैं ये थोड़ा राइम करें आपस में, इसलिए मैंने आज का दिन चूज़ किया। सो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको ये मेरा चैनल पसंद आया होगा और Saturday scientist में आगे हम और भी scientist के बारे में बात करेंगे।
साइमल्टेनियसली हमारा सब्जेक्ट के भी टॉपिक साथ साथ चलते रहेंगे। बस आप अपना पेशेंस बनाए रहिएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगी आपको बहुत अच्छे से समझा पाऊँ, और मैं नोट्स से इसलिए समझा रही हूँ ताकि आपके साथ साथ नोट्स भी तैयार होते रहें, क्योंकि ये जो नोट्स मैं आपको दिखा रही हूँ मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकती हूँ, गारंटी के साथ कि आप ज़रूर इसके पढ़ के आप कोई भी नेशनल लेवल का एग्ज़ाम क्रैक करेंगे, क्योंकि मैं भी इसके पीछे हर वीडियो के पीछे मेरी 2-3 घंटे की मेहनत रहती है ताकि मैं आपको बेस्ट चीज़ प्रोवाइड कर सकूँ। सो प्लीज़ दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा और इस फैमिली में जुड़ जाइए। Thank you.